Taxil.com के YouTube चैनल पर मैं C.A. सतबीर सिंग आपका स्वागत करता हूँ इस GST News में हम लोग डिसकस करेंगे कि यदि आपके goods चोरी हो जाती है तो आपको GST किस परकार पर एक करना है जैसे कि यहाँ पर question है कि हम electronic goods में business करते हैं और हमने input as credit कुछ goods पर claim किया था लेकिन उसके बाद यह goods हमारी employee के द्वारा चोरी कर ली जाती है हमने F.I.R. दर्ज कराई है और investigation चल रही है तो क्या हमें इन goods के उपर जो के चोरी हो गई है उनके उपर GST पे करना होगा या फिर हमें इन goods का input as credit reverse करना होगा जदी हम इनका input as credit reverse करते हैं तो क्या हमें इसके उपर interest भी pay करना होगा इसके लिए आपको section 17, subsection 5 refer करना होगा CGST Act का जो कि यह कहता है कि इन goods चोरी हो जाती है गूम हो जाती है, destroy कर दी जाती है या फिर write off कर दी जाती है, dispose off कर दी जाती है या फिर gift के तोर पर दी जाती है free sample दे दिया जाता है तो आप इन goods के उपर input as credit claim नहीं कर सकते है इसके साथ ही आपको section 50, subsection 3 refer करना होगा CGST Act का जो कि यह कहता है कि अधि कोई व्यक्ति undue या फिर access claim कर लेता है input as credit का तो उस case में उसे interest भी pay करना होगा जो कि 24% से जादा नहीं हो सकता है इसके बाद सरकार ने notification issue किया था 13 of the 2017 central tax and notification number 6 of the 2017 integrated tax जो कि यह कहता था कि जो interest rate है वो 24% होगा इस परकार इस case में मेरा comment यही है कि यदि आपकी goods चोरी हो जाती है तो उस case में आपको उसका input tax credit reverse करना होगा यदि आप यह input tax credit immediately reverse कर देते हैं तो आपको interest pay करने के शक्ता नहीं है लेकिन यदि आप इसमें delay करते हैं तो आपको interest भी pay करना होगा आज की GST की news आपको कैसे लगी इसके बारे में हमें बताएं लाइक करें और share करें जितना अधिक आप लाइक करते हैं और share करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेंडा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की news आप तक पहुंचा पाएं यदि आप GST से लेटर regular updates अपनी email id पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे newsletter को subscribe कर सकते हैं जिसका link के इस GST news की video description में भी दिया गया है यदि आप हमारे previous GST news को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे channel की playlist को refer कर सकते हैं GST और text पर special जानकारी और tips लेने के लिए आप मेरे online course को भी join कर सकते हैं जिसका link के GST news की video description में भी दिया गया है यानि कि patreon.com slash csadbir singh